यह है प्रश्न संख्या इकसठ और प्रश्न यहाँ पे यह कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी एक स्वायत्त अंतर सरकारी संगठन है जो ऊर्जा की मांग और आपूर्ति की जो प्रवृत्ति होती है उस प्रवृत्तियों पर महत्वपूर्ण विश्लेषण और अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। इसे किस संगठन के अंतर्गत स्थापित किया गया है? क्या यह संयुक्त राष्ट्र संगठन के अंतर्गत इसे स्थापित किया गया है या पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन के द्वारा इसे स्थापित किया गया है या आर्थिक सहयोग और विकास संगठन द्वारा इसे स्थापित किया गया है या जी ट्वेंटी द्वारा स्थापित किया गया है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि 1973 और 74 के दौरान एक तेल संकट उत्पन्न हुआ था और उस समय हुआ ये था कि जो भी प्रमुख तेल उत्पादक देश है उन्होंने जो है ऐतिहासिक रूप से तेल का दाम बढ़ा दिया था और इस स्थिति में महत्वपूर्ण जो देश थे, जो तेल आयातक देश थे, उन्हें काफ़ी दिक्कत हुआ और उन दिक्कतों से निपटने में उन्होंने अपने आप को अक्षम पाया। उसे निपटने हेतु इन देशों ने OECD के फ्रेमवर्क के तहत एक स्वायत्त और अंतर सरकारी संगठन IEA का स्थापना किया, यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की स्थापना की। तो ये जो है आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि OECD का जो है एक, यानी उसके फ्रेमवर्क के तहत उसके अंतर्गत स्थापित किया गया एक निकाय है और ये भी जो है एक स्वायत्त और अंतर सरकारी निकाय है, इसे आपको ध्यान देना है। तो इस प्रकार जो है इस प्रश्न का उत्तर सी होगा। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन द्वारा जो है इसे उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के तेल संकट के कारण स्थापना किया गया था। इसमें जो है टोटल अड़तीस सदस्य होते हैं और तीस जो है जिसमें सदस्य देश के होते हैं, वहीं आठ जो है सहयोगी देश होते हैं और भारत जो है इस आठ सहयोगी देश में 2017 में जो है एक सहयोगी देश के रूप में इसमें शामिल हुआ। तो ये भी आपको ध्यान रखनी है। OECD के ये जो टोटल अड़तीस सदस्य हैं ये पूरी दुनिया के पूरी दुनिया के पचहत्तर प्रतिशत तेल का जो है खपत करते हैं और इस लिहाज से जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। और हाल ही में हाल ही में दोस्तों वैश्विक ऊर्जा समीक्षा वैश्विक ऊर्जा समीक्षा 2020 जारी की गई है और इस 2020 के वैश्विक जारी ऊर्जा समीक्षा में जो कि वैश्विक ऊर्जा के मांग और कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन पर कोविड नाइन्टीन का कितना माने उस पर प्रभाव हुआ, उसका जो है यह अध्ययन करती है, ये जो वैश्विक ऊर्जा समीक्षा है। तो इस प्रकार जो है यह जो है इस प्रश्न का उत्तर सी है। अब ये जान लेते हैं कि वो वे कौन से प्रमुख तेल उत्पादक देश हैं जिन्होंने जो है उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के दौरान ऐतिहासिक रूप से जो है तेल के मूल्य में वृद्धि कर दी थी। तो वे जो है फ्रेंड्स ओपेक है, यानी कि पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन है ये। ये विश्व के प्रमुख तेल निर्यातक देश है जिसमें जो है टोटल चौदह देश जो है यहाँ पर शामिल है और इसकी स्थापना जो है 1960 में हुई थी, ये बात आप ध्यान रख सकते हैं। और इसके सदस्यों की पेट्रोलियम नीतियों को समन्वित करने तथा सदस्य देशों को तकनीकी और आर्थिक सहायता प्रदान करने हेतु ये जो है ओपेक के माने स्थापना की गई थी। ओपेक जो है एक उत्पादक संघ है, यानी कि इंग्लिश में इसे कार्टेल कहते हैं। उत्पादक संघ यानी कि एक कार्टेल है और इसका उद्देश्य जो है वैश्विक बाजार में तेल के मूल्य को निर्धारित करने के प्रयास में तेल की आपूर्ति का प्रबंधन करना है, ताकि तेल के मूल्यों में होने वाले उतार चढ़ाव से जो है बचा जा सके और जो कि खरीदार खरीदार और उत्पादक दोनों देशों को जो है प्रभावित करता है। इस तो इस उद्देश्य से जो है इसकी इसकी स्थापना की गई है 1960 में। इस प्रकार इस प्रश्न का जो है सही उत्तर है वो सी है, यानी कि आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के अंतर्गत जो है इसका आईईए की स्थापना की गई है। प्रश्न संख्या बासठ और प्रश्न ये कह रहा है कि संघ राज्य क्षेत्र यानी कि यूनियन टेरिटरी क्षेत्र जो दिल्ली है उसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बताना है कि इसमें से जो है कौन सा कथन सही है। पहला कथन यहाँ पर यह कह रहा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री को दिल्ली के उपराज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पर जो है आप देख पा रहे हैं कि पहला कथन जो है सीधा गलत है। पहला कथन इसलिए गलत है क्योंकि संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए ए, संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए ए का क्लॉज फाइव, इसमें यह कहा गया है कि दिल्ली के जो मुख्यमंत्री होंगे उन्हें राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाएगा और अन्य जो मंत्री होंगे वो जो उन्हें जो है मुख्यमंत्री की सलाह पर जो है मुख्यमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाएगा और ये मंत्री जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे। और इस प्रकार जो है चूँकि यहाँ पर उपराज्यपाल दिया गया है जो कि गलत है और पहला कथन जो है यहाँ पर देख पा रहे हैं कि गलत है और पहला कथन यदि गलत है तो यहाँ पर चूँकि सही उत्तर निकालना है तो विकल्प ए भी गलत हो जाएगा, विकल्प सी भी गलत हो जाएगा। दूसरे कथन की बात करें तो दूसरा कथन यहाँ पर यह कह रहा है कि मंत्री उपराज्यपाल के प्रसाद पर्यंत धारण करते हैं, तो आपको क्लियर हो चुका है कि मंत्री जो है उपराज्यपाल के तहत प्रसाद पर्यंत नहीं, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत जो है अपना पद धारण करते हैं। इस प्रकार दूसरा कथन भी गलत है, तो विकल्प बी भी गलत हो जाएगा और विकल्प डी जो है यहाँ पर सही उत्तर है कि न तो इसमें एक सही है और न तो दो सही है। अब बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरसठ और प्रश्न यहाँ पर यह कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति यानी कि वाइस प्रेसिडेंट की बात हो रही है। भारत के उपराष्ट्रपति जो कि राज्यसभा के पदेन सभापति भी होते हैं, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये राज्यसभा के पदेन सभापति भी होते हैं। तो भारतपति के उप, भारत के उपराष्ट्रपति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बताना है कि उपयुक्त में से जो है कौन सा कथन यहाँ पे सही है। और पहला कथन यहाँ पर यह कह रहा है कि उपराष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा पद से हटाया जा सकता है। तो उपराष्ट्रपति को जो है महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा पद से नहीं हटाया जा सकता। क्यों नहीं हटाया जा सकता? क्योंकि उपराष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष की अवधि तक जो है अपना पद धारण करते हैं। हालाँकि उपराष्ट्रपति जो है यदि राष्ट्रपति को अपना राष्ट्रपति को जो है संबोधित करके अपना हस्ताक्षर सहित जो है लेख लिख दे, लेटर लिख दे, तब जो है अपना ये पद त्याग कर सकते हैं। एक ये प्रक्रिया हो गया, ऐसे हट सकते हैं। और दूसरा एक प्रक्रिया ये है कि उन्हें जो है एक संकल्प के माध्यम से, और ये जो संकल्प होगा ये संकल्प राज्यसभा में जो तत्कालीन सदस्य होंगे, जितने राज्य राज्यसभा में तत्कालीन समस्त सदस्य होंगे, उनके बहुमत द्वारा जो है ये पारित संकल्प होगा और इससे जो है लोकसभा सहमत होना चाहिए। तो इस संकल्प, ये, ये यदि संकल्प पारित हो जाता है तो इस प्रक्रिया द्वारा भी इन्हें हटाया जा सकता है। और इस प्रकार कहते हैं कि जो इन्हें जो है महाभियोग प्रक्रिया द्वारा नहीं हटाया जा सकता। और यहाँ पर जो है पहला कथन गलत हो गया और पहला गलत हो गया तो सीधा जो है विकल्प ए भी गलत हो गए, विकल्प विकल्प बी भी गलत हो गए और विकल्प डी भी गलत हो गए। इसलिए गलत हो गए क्योंकि हमें सही बताने हैं और चूँकि इसमें तीनों विकल्प गलत हो गए तो इसका उत्तर सीधा निकल के आ गया कि केवल तीन जो है इसमें सही है। तो दूसरा कथन ये कह रहा है कि उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव संसद के दोनों सदनों बिल के दोनों सदनों द्वारा अलग-अलग, बिल्कुल नहीं अलग-अलग। अभी मैंने बताया कि राज्यसभा में एक संकल्प पारित होना चाहिए तत्कालीन समस्त सदस्य के बहुमत द्वारा और इससे जो है लोकसभा सहमत होना चाहिए। ये इस, इस संकल्प द्वारा पारित प्रस्ताव से जो है उपराष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। तो यहाँ पर जो है देख पा रहे हैं कि दूसरा भी गलत है, पहला भी गलत है और तीसरा कह रहा है कि उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए संविधान में किसी भी आधार का उल्लेख नहीं किया गया है। तो विशेष रूप से जो है सही बात है कि उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए संविधान में किसी भी आधार का उल्लेख नहीं किया गया है। और इस प्रकार जो है तीसरा ही जो है केवल सही है, यानी कि सी जो है इसका सही उत्तर होगा।
अब बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौंसठ और प्रश्न यहाँ पे ये कह रहा है कि भारत में मतदान पत्र यानी कि बैलेट पेपर या ईवीएम पर उपयुक्त में से कोई नहीं यानी कि नोटा किस, किसे संदर्भित करता है। भारत में जो मतदान पत्र यानी बैलेट पेपर पर ईवीएम पर जो लिखा रहता है नोटा, ये किसे संदर्भित करता है? क्या ये दोबारा निर्वाचन कराने की अधिकार, मांग कराने का अधिकार है? तो बिल्कुल नहीं, पहला तो यहाँ पे गलत है। दूसरा ये कह रहा है दूसरा ये कह रहा है कि गुप्त रूप से किसी भी उम्मीदवार को मत न देने का अधिकार है या निर्वाचन प्रक्रिया में विश्वास की कमी को व्यक्त करने का अधिकार है या उम्मीदवारों की एक नवीन सूची के साथ पुनः निर्वाचन कराने का अधिकार है। तो यहाँ पर विकल्प डी और विकल्प सी गलत है, विकल्प बी ही जो है सही है, क्योंकि ये गुप्त रूप से किसी भी उम्मीदवार को मत न देने का अधिकार है और इस प्रकार जो है इस प्रश्न का सही उत्तर बी होगा, यानी कि सिर्फ विकल्प बी जो है सही है, बाकी गलत है। अब बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंसठ और प्रश्न यहाँ पर यह कर रहा है कि विधान परिषद यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल के संदर्भ में यहाँ पर विचार करना है और बताना है कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा कथन जो है यहाँ पर सही है। और पहला कथन यहाँ पर ये कह रहा है कि भारत का संविधान यह प्रावधान करता है कि किसी व्यक्ति को विधान परिषद के लिए निर्वाचित होने हेतु संबंधित राज्य में किसी विधानसभा क्षेत्र का निर्वाचक होना चाहिए। तो यहाँ पर जो है विधानसभा के सदस्य के रूप में निर्वाचित होने हेतु अर्हता की बात की गई है और इस प्रकार जो है भारत का संविधान तो इसके लिए वर्णन नहीं करता। भारत का संविधान जो है संसद को पावर देता है और इस पर जो है विधानसभा जो है अपने क्या कहते हैं, विधानसभा, राज्य के विधानसभा जो है इस पर कानून बनाते हैं और इस प्रकार जो है इसके लिए जो है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम संसद ने बनाया है, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। और इसी के अनुसार जो है विधान परिषद की जो निर्वाचन के लिए अर्हता होती है वो इस अधिनियम के तहत अधिनियमित किया गया है और इसलिए जो है संविधान में इसका प्रावधान नहीं है। तो पहला कथन यहाँ पर गलत है और पहला कथन गलत है तो विकल्प ए भी गलत है, विकल्प डी भी गलत है। दूसरा कथन ये कह रहा है कि परिषद के लिए चौदह दिनों के भीतर धन विधेयक को वापस लौटाना आवश्यक होता है, तो बिल्कुल सही बात है। धन विधेयक जो है वो केवल विधानसभा, विधानसभा में ही, धन विधेयक केवल विधानसभा में ही पुनर्स्थापित किया जाता है, न कि विधान परिषद में। और परिषद किसी धन विधेयक में न तो संशोधन कर सकती है और न ही उसे अस्वीकार कर सकती है। परिषद के लिए इसे चौदह दिन के भीतर विधानसभा को या तो सिफारिशों के साथ या बिना सिफारिश के वापस लौटाना जरूरी होता है। और इस प्रकार जो है दूसरा कथन जो है यहाँ पर सही है कि विकल्प दो जो है इसमें सही है, तो या तो अभी बी सही होगा नहीं तो सी सही होगा। तीसरे की जांच करें तो विधान परिषद का सदस्य मुख्यमंत्री या मंत्री नहीं बन सकता, तो यहाँ पर ये बात जो है बिल्कुल गलत है। संविधान के अनुसार मुख्यमंत्री राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है और सामान्यतः मुख्यमंत्री को विधानसभा से चुना जा सकता है, लेकिन दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है। कई अवसरों पर जो है उच्च सदन यानी कि विधान परिषद के सदस्य को भी मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है और इस प्रकार जो है तीसरा कथन भी जो है गलत है, पहला कथन भी गलत है, दूसरा सिर्फ सही है, यानी कि बी जो है इसका सही उत्तर होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छियासठ और प्रश्न यहाँ पे ये कर रहा है कि निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में, यहाँ पर सिचुएशन की बात की जा रही है, किस परिस्थिति में संसद सदस्य को दल परिवर्तन के आधार पर निरीह घोषित नहीं किया जाएगा। यहाँ पर नहीं पूछा जा रहा है कि नहीं किया जाएगा, तो ये बात जो है इसमें से बतानी है। तो आपको इसमें देखना है कि किस परिस्थिति में किया जाएगा, उसको छांट के हटा देना है, जो बच जाएगा उस परिस्थिति में नहीं किया जाएगा। निरीह होने की जो बात कही गई है ये दसवीं अनुसूची में कही गई है और इसमें कहा गया है कि ए, किसी सदन का वह सदस्य जो किसी भी राजनीतिक दल से संबंधित है उस सदन की सदस्यता से निर्धारित माना जाएगा। कब? जब उसने किसी राजनीतिक दल की अपनी स्वेच्छा से छोड़ दी है। तो यहाँ पर जो है विकल्प ए जो है सही है और इस उत्तर में जो है नहीं पूछा जा रहा है, तो हम सही छांट लेंगे तो नहीं वाला अपने आप मिल जाएगा। बी ये यहाँ पर ये कह रहा है कि यदि कोई सदस्य पूर्व अनुमति प्राप्त किए बिना मतदान से विरत रहता है और इस तरह के कृत्य को उसके दल द्वारा माफ़ नहीं किया जा सकता, तो यहाँ पर दूसरा भी जो है सही है। और इस तरह इस तरह के जो है कृत्य को घटित होने के पंद्रह दिन के भीतर जो है उसे माफ़ यदि नहीं किया, यदि, यदि इस स्थिति में पंद्रह दिन के भीतर माफ़ नहीं किया तो वह निरीह घोषित हो जाएगा। पंद्रह दिन के भीतर माफ़ कर दिया तो कोई बात नहीं, पंद्रह दिन के भीतर माफ़ नहीं किया तो वह निरीह घोषित हो जाएगा। इस प्रकार जो है दूसरा विकल्प भी जो है सही है। और तीसरा ये करा है कि यदि कोई निर्दलीय सदस्य निर्वाचित होने के पश्चात किसी राजनीतिक दल में सम्मिलित हो जाता है तो ये भी बात सही है कि यदि कोई निर्दलीय सदस्य किसी सदन की सदस्यता से निरह हो जाएगा, कब? जब वह उस निर्वाचन के पश्चात जो है किसी भी निर्वाचन किसी भी राजनीतिक दल की सदस्यता ग्रहण कर लेता है। और इस प्रकार जो है तीसरा भी सही है। इसका मतलब यह है कि डी विकल्प जो है <clears throat> गलत है, यानी कि इस प्रश्न का जो है सही उत्तर डी है। यदि सदन का कोई नाम निर्देशित सदस्य अपने सदस्य के रूप में निर्वाचित होने के तीन माह के भीतर किसी राजनीतिक दल में सम्मिलित हो जाता है तो बी बिल्कुल नहीं। किसी सदन का नाम निर्देशित सदस्य उस सदन का सदस्य होने के लिए निर्णय तब होगा यदि वह अपना स्थान ग्रहण करने की तिथि से छः महीना के समाप्ति के पश्चात अपना स्थान जब ग्रहण किया, उस छः महीना के समाप्ति के पश्चात किसी राजनीतिक दल में सम्मिलित हो जाता है। इसका मतलब यह है कि वह स्थान ग्रहण करने की तिथि से छः महीने के समाप्ति के समाप्ति के भीतर किसी भी राजनीतिक दल में सम्मिलित हो सकेगा और इस आधार पर वह निरह घोषित नहीं होगा। तो यदि नाम निर्देशित सदस्य के बारे में ये बात की गई है और यहाँ पर जो है तीसरा ही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर है। यहाँ पर छः माह नहीं, तीन माह नहीं, छः माह की बात की गई है। अब बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सड़सठ और यहाँ पर प्रश्न ये कह रहा है कि यह वन्यजीव अभयारण्य भारत में असम के डिब्रूगढ़ जिले में अवस्थित हाथी आरक्षित क्षेत्र का एक भाग है। यह असम घाटी के उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वनों के लिए प्रसिद्ध है और हाल ही में राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड ने वन, वन, हाल ही में राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड ने इस आरक्षित क्षेत्र में कोयला खनन की अनुमति प्रदान की है। उपयुक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस वन्य जीव अभयारण्य का वर्णन किया गया है और इसमें जो है आपको बताना है। तो क्या पोबीतोरा वन्यजीव अभयारण्य की बात की जा रही है या देहिंग पटकाई वन्यजीव अभयारण्य की या पूर्वी एंगलोंग वन्यजीव अभयारण्य की या दीपोरबिल वन्यजीव अभयारण्य की? राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की बात हो रही है जो कि जो कि पर्यावरण जो कि पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत पर्यावरण पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत जो है एक माने निकाय है और इसकी अस्थायी समिति ने हाल ही में असम के देहिंग पटकाई हाथी आरक्षित क्षेत्र के भीतर कोयला खनन के लिए जो है स्वीकृति प्रदान की है। ये जो है पर्यावरण और पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन के मंत्रालय के तहत है और ये जो बात हो रही है ये देहिंग पटकाई की बात हो रही है, यानी कि यहाँ पे जो है बी विकल्प जो है सही है। देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य जिसे जो है देहिंग पटकाई को जयपुर के भी नाम से जाना जाता है, जयपुर वर्षा वन। देहिंग पटकाई हाथी आरक्षित क्षेत्र का जो है ये एक भाग है और यह जो है डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया, यहाँ पर जो है डिब्रूगढ़ की चर्चा प्रश्न में की गई है, लेकिन ये तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में भी इसके जो है कुछ क्षेत्र आते हैं और इन जिलों में जो है अवस्थित है और यह अरुणाचल प्रदेश के सीमा से जो है सटी हुई असम घाटी के उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन के लिए प्रसिद्ध है। देहिंग पटकाई अर्ध सदाबहार और हरित वनस्पतियों से परिपूर्ण पर्णपाती वर्षा वन है जो कि असम में जो कि असम में अक्षत वर्षा वनों का एकमात्र, यहाँ पर अक्षत वर्ड को आपको ध्यान रखना है।
कि बिना किसी छेड़छाड़ के, माने खुद से उगे हुए पौधे हम इसे कहते हैं अक्षत। <clears throat> अक्षत मतलब कि पवित्र होता है, जो कि असम में अक्षत वर्षा वनों का जो है एकमात्र क्षेत्र है। और इस प्रकार जो है ये जो है इस प्रश्न का सही उत्तर बी होगा। अब बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अड़सठ और प्रश्न यहाँ पे ये कह रहा है कि हालियों, हाल में सुर्खियों में रही सेटकर समिति की बात हो रही है। और यदि सेटकर समिति के बारे में आपको पता हो तो बताइए कि हाल ही में जो है सुर्खियों में रही सेटकर समिति किससे संबंधित है? क्या सशस्त्र बलों के सुधार से संबंधित है, या कर संरचना के सुधार से, या न्यायिक प्रणाली के सुधार से, या बैंकिंग <clears throat> रिफॉर्म से संबंधित है? तो ये जो सेटकर समिति है ये सशस्त्र बलों के सुधार से संबंधित है। सरकार ने वर्ष 2016 में लेफ्टिनेंट जनरल ये सेटकर जो हैं ये लेफ्टिनेंट जनरल थे, इनकी अध्यक्षता में विशेषज्ञों की कमेटी का गठन का आदेश दिया था और इसका उद्देश्य जो है सशस्त्र बलों की युद्ध क्षमता और रक्षा जो व्यय है उनके पुनर्संतुलन में सुधार लाने के लिए उपाय का जो है सुझाव देना था। और इस समिति ने दिसंबर 16 में इस समिति ने दिसंबर 16 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और इसमें से जो है कुछ अनुशंसा जो थे इनके उनको लागू किया गया और जिनमें जो है सीडीएस का पद आया। तो सीडीएस के पद और सैन्य मामलों के विभाग के सृजन से संबंधित अनुशंसाएं भी सम्मिलित थी। हाल ही में जो है सरकार ने सीमा अवसंरचना से संबंधित लेफ्टिनेंट जनरल डीवी सेटकर जो कि सेवानिवृत्त हो चुके हैं, इनकी अध्यक्षता में विशेषज्ञों की समिति की तीन महत्वपूर्ण अनुशंसाओं को स्वीकार किया और कार्यान्वित किया है। यह सड़क निर्माण की गति में तीव्रता लाने से संबंधित, जिस जिससे सीमावर्ती क्षेत्रों में सामाजिक आर्थिक विकास होगा। सीमा अवसंरचना निर्माण से संबंधित इसमें सरकार ने जो है सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ की अधिकतम क्षमता से अतिरिक्त सड़क निर्माण कार्य को आउटसोर्स यानी कि ठेका पर देने के लिए अनुशंसाओं इनको भी कार्यान्वित किया है। 100 करोड़ रुपए से अधिक के लागत वाले सभी कार्यों के निष्पादन हेतु इंजीनियरिंग खरीद अनुबंध यानी कि ईपीसी मोड को जो है अपनाना अनिवार्य कर दिया गया है। और इस प्रकार जो है इस प्रश्न का जो है सही उत्तर डी है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उनसठ और प्रश्न यहाँ पे ये करा है कि विधान परिषद यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल वाले राज्य विधानमंडल में किसी साधारण विधेयक को पारित करना हो तो उसको पारित करने की विधायी प्रक्रिया के संदर्भ में इस कथन पर विचार करना है। और प्रश्न यहाँ पे ये कह रहा है कि इसमें से जो है कौन सा जो है सही है। और इसमें पहला कथन ये कह रहा है कि संविधान संविधान असहमति के मामले में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान करता है। यहाँ पर बिल्कुल गलत है।
परिषद को विधानसभा की तुलना में जो है कम महत्व, दर्जा और अधिकार दिया गया है। विधेयक पारित करने के संदर्भ में अंतिम शक्ति जो है विधानसभा में होती है। परिषद ज़्यादा से ज़्यादा जो है चार महीना के लिए, चार माह की अवधि के लिए जो है पहला बार में जो है पहला बार में जो है तीन माह और दूसरी बार में जो है एक माह तक किसी विधेयक को रोक सकती है ये परिषद। और राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों के मध्य यदि किसी विधेयक पर माने असहमति हो जाता है तो इसके समाधान के लिए संविधान जो है दोनों सदन के लिए संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं करता है, कोई भी जो है प्रावधान नहीं करता। जब परिषद में जो है पुनर्स्थापित विधेयक कोई विधेयक विधानसभा में विचारार्थ भेजाता है, भेजा जाता है और विधानसभा उसको अस्वीकार कर देता है तो विधेयक जो है समाप्त हो जाता है। <clears throat> तो इस प्रकार जो है पहला कथन जो है गलत है और पहला गलत है चूँकि हमें इसमें सही उत्तर बताने हैं। तो यहाँ पर विकल्प ए भी गलत हो गया, विकल्प सी भी गलत हो गया। दूसरा कथन यह करा है कि यदि सदन द्वारा विधेयक पारित करके उसे राज्यपाल की अनुमति के लिए प्रस्तुत किया जाता है तो राज्यपाल को इसके संबंध में विशेषित वीटो प्राप्त है। और यहाँ पर दूसरा विकल्प भी गलत है और दूसरा विकल्प भी गलत है, तो दोनों विकल्प गलत है, तो एक और न तो एक सही होगा और न तो दो सही होगा, यानी कि डी जो है इसका सही उत्तर है। अब थोड़ा विधेयक के बारे में समझ लेते हैं कि ये कैसे जो है राज्यपाल के पास जाता है। तो प्रत्येक विधेयक जो विधानसभा द्वारा या जहाँ पर द्विसदनीय विधायिका है तो <clears throat> विधानसभा द्वारा या द्विसदनीय विधायिका के मामले में दोनों सदनों द्वारा पारित कर देने के बाद राज्यपाल के समक्ष जो है अनुमति के लिए भेजा जाता है और राज्यपाल को जो है इसमें चार विकल्प है यदि कोई विधेयक उनके पास जाते हैं, या तो उनको अनुमति प्रदान कर दे, या अनुमति से उनको रोक ले, या सदन के पास जो है फिर से वापस भेज दे पुनर्विचार के लिए, या राष्ट्रपति के लिए जो है वो अपने पास आरक्षित कर ले। तो ये चार विकल्प जो हैं माने राज्यपाल के पास होते हैं किसी विधेयक के संबंध में। और यदि राज्यपाल जो है विधेयक पर अपनी अनुमति दे देता है तो विधेयक जो है एक अधिनियम बन जाता है और कानून पुस्तिका में जो है लिख दिया जाता है। और यदि राज्यपाल विधेयक पर अनुमति को रोक लेता है, यदि राज्यपाल विधेयक पर अनुमति को रोक लेता है तो विधेयक जो है यहीं पर समाप्त हो जाता है।
और यदि राज्यपाल विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेजता है, ये तीसरे वाले प्रक्रिया में, तो पुनर्विचार के लिए भेजता है, और यदि विधेयक सदन या दोनों सदनों द्वारा संशोधन के साथ या संशोधन के बिना पुनः पारित करके राज्यपाल की अनुमति के लिए भेजा जाता है तो राज्यपाल को विधेयक पर अनुमति देना अनिवार्य है। और इस प्रकार राज्यपाल को यहाँ पर केवल वैकल्पिक वीटो प्राप्त है, न कि <clears throat> विशेषित वीटो। और यहाँ पर विशेषित वीटो शब्द जो है गलत हो गया। तो इस पर, इस प्रकार जो है तीसरे प्रक्रिया के मामले में उनके पास वैकल्पिक यानी कि दोबारा भेजेंगे तो उनको देना ही पड़ेगा अनुमति, और इसलिए जो है यह विशेषित वीटो नहीं हुआ, वैकल्पिक वीटो हुआ। और चौथे प्रक्रिया में जो है राष्ट्रपति के लिए आरक्षित रख लेते हैं, और इसका जो है उत्तर न एक सही था इसमें न दो सही था। अब अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो अगला प्रश्न ये है, प्रश्न संख्या सत्तर, और प्रश्न ये कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्यों की नाम निर्देशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राज्यसभा के सदस्यों के नाम निर्देशन वाले, निर्वाचित की बात नहीं हो रही है। तो यहाँ पर जो है उपयुक्त कथनों में जो है कौन सा इसमें सही है, ये बात जो है आपको बतानी है। और पहला कथन यहाँ पर के ये कह रहा है कि राज्यसभा में सदस्यों का नाम निर्देशन सदन द्वारा प्रस्तुत सदस्यों की सूची में से सभापति द्वारा किया जाता है। गलत है, इसलिए गलत है कि आपको पता होगा कि राष्ट्रपति जो है बारह गो सदस्य का नाम निर्देशन करते हैं, और वो जो बारह सदस्य होते हैं वो कम से कम चार गो विषय में, चार गो जो है क्षेत्र में, चाहे वो साहित्य के क्षेत्र में या विज्ञान के क्षेत्र में या कला के क्षेत्र में या सामाजिक सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखते हैं, इनको निर्देशित करते हैं ये बारह सदस्य राष्ट्रपति। तो ये कहाँ से हो जाएगा कि सदन द्वारा प्रस्तुत सदस्यों की सूची में से सभापति द्वारा किया जाता है, जो कि गलत है। और पहला कथन यदि यहाँ पर गलत है तो यहाँ पर विकल्प ए भी गलत हो जाएँगे, विकल्प डी भी गलत हो जाएँगे। दूसरा कथन ये कर रहा है कि राज्यसभा के लिए नाम निर्देशन का औचित्य प्रतिष्ठित और अनुभवी व्यक्तियों को निर्वाचन प्रक्रिया में भाग लिए बिना स्थान प्रदान करना है। तो बिल्कुल सही बात है। अभी आपने देखा कि इन्हें जो है चार क्षेत्रों के विषय में जो व्यवहारिक अनुभव रखते हैं उन्हें इसमें लिया जाता है, बिना निर्वाचन प्रक्रिया भाग लिए राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त कर दिया जाता है। तो दूसरा कथन यहाँ पर सही है। और तीसरा कथन ये कह रहा है कि यह प्रावधान दक्षिण अफ्रीकी संविधान से ग्रहण किया गया है। तो बिल्कुल गलत बात है, यह प्रावधान जो है ये आयरिश संविधान से ग्रहण की गई है।
आयरिश संविधान से ग्रहण की गई है। जबकि राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन की बात करें तो वो निर्वाचन जो है वो दक्षिण अफ्रीकी संविधान से की गई है। निर्वाचन जो है इसमें सदस्यों का जो निर्वाचन होता है वो साउथ अफ्रीकी संविधान से, और नाम निर्देशन की बात जो है ये आयरिश संविधान से, ये बात जो है आपको ध्यान रखने हैं। और संविधान के जो है आर्टिकल 80 में, अनुच्छेद 80 में जो है राज्यसभा में जो है 250 सदस्यों की जो है व्यवस्था की गई है और 12 सदस्यों को जो है भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। चलिए, तो इस प्रश्न का उत्तर जो है आपको मिल गया होगा कि तीसरा विकल्प भी गलत है और बी जो है इसका सही उत्तर है, केवल दो।